हेलो साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel C D P queen Himanshi ma'am पर। मेरा नाम है रवि और आप कर रहे हो मेरे साथ अपनी हिंदी की प्रैक्टिस क्लास। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास। देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो आज का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी बोली भाषा हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है? इनमें से ऐसी कौन सी बोली या भाषा है जो हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है? ऑप्शन देखते हैं, कन्नौजी, बांगरू, अवधी या फिर तेलुगु। तो साथियों आप लोग आंसर कीजिए, इनमें से कौन सी बोली या भाषा ऐसी है जो हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है? तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका डी। कौन सा हो जाएगा? डी, तेलुगु इसमें नहीं आती। देखते हैं अगला क्वेश्चन। आज का क्वेश्चन नंबर दो है, हिंदी की आदि जननी है। क्या बताना है? हिंदी की आदि जननी में से कौन सी भाषा है? संस्कृत, पाली, प्राकृत या फिर अपभ्रंश। हिंदी की आदि जननी कौन सी भाषा है? तो आंसर कीजिए आप लोग साथियों, हिंदी की आदि जननी हो जाएगी कौन सी भाषा है? संस्कृत। कौन सी है? संस्कृत, ऑप्शन नंबर ए। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन है, वर्णमाला किसे कहते हैं? वर्णमाला किसे कहते हैं? शब्द समूह को, वर्णों के संकलन को, शब्द गणना को या फिर वर्णों के व्यवस्थित समूह को। तो क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर कीजिए आप लोग। वर्णमाला कहते हैं, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वर्णमाला कहते हैं वर्णों के व्यवस्थित समूह को। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार, निम्न में बताइए किस शब्द में द्वैत व्यंजन है। आपको बताना है इनमें से किस शब्द में द्वैत व्यंजन का प्रयोग हुआ है। पुनः, इलाहाबाद, दिल्ली या फिर उत्साह। द्वैत व्यंजन का प्रयोग कहाँ पर हुआ है आपको यह बताना है। निम्न में द्वैत व्यंजन का प्रयोग हुआ है किसमें? दिल्ली में, ऑप्शन नंबर सी। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच, निम्नलिखित में शुद्ध वर्तनी का चयन करें। आपको बताना है सन्यासी, इनमें से कौन सा सही लिखा हुआ है? सन्यासी, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। ऑप्शन देखिए और आंसर कीजिए आप लोग। सन्यासी कौन सा वाला सही लिखा हुआ है? जल्दी जल्दी आंसर कीजिए आप लोग। इसमें लिखा हुआ है सन्यासी, ये वाला ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, बाकी सारे के सारे गलत हैं। तो साथियों अगर आपको हमारी क्लास अच्छी लग रही है तो कृपया एक बार वीडियो को सभी लोग शेयर कर दीजिए अपने अपने ग्रुप पर। वीडियो को शेयर कर दें सभी लोग और लाइक कर लें। और अगर आप नए जुड़े हैं तो एक बार Subscribe कर लीजिए सभी लोग। देखते हैं अगला क्वेश्चन, स्वर संधि का उदाहरण कौन सा है? स्वर संधि का उदाहरण कौन सा है? देखिए, वागीश, दिगंबर, रत्नाकर या फिर दुष्कर्म। स्वर संधि का उदाहरण कौन सा हो जाएगा इनमें से? आंसर कीजिए दोस्तों। स्वर संधि का उदाहरण हो जाएगा कौन सा? रत्नाकर। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है, सज्जन का संधि विच्छेद क्या है? क्या बताना है? सज्जन का संधि विच्छेद क्या है?
सज्जन का संधि विच्छेद आपको बताना है क्या है। आंसर कीजिए आप लोग जल्दी जल्दी से। सज्जन का हो जाएगा कौन सा? सत प्लस जन, सत प्लस जन यानी ऑप्शन नंबर बी। आगे चलते हैं अगला क्वेश्चन, लेखक शब्द के अंत में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? लेखक ये जो लिखा हुआ है शब्द, इसके अंत में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है आपको बताना है। ऑप्शन देख लीजिए और बताइए, का प्रत्यय लगा है, इक लगा है, आक लगा है या फिर अक लगा है। लेखक, लेखक में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? ये मूल शब्द होता है लेख, कौन सा होता है? लेख, तो लेख से बना है लेखक, तो इसमें प्रत्यय कौन सा लगा हुआ है? अक। लेख से हो गया लेखक, तो प्रत्यय लगा है अक, ऑप्शन नंबर डी। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है साथियों, चिरायु शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है। उपसर्ग बतानी है, चिरायु में कौन सी उपसर्ग है? ची, चिर या फिर यू या फिर आयु। ची, चिर, यू, आयु, इसमें से कौन सा उपसर्ग लगा है चिरायु में? आंसर कीजिए, चिरायु में उपसर्ग कौन सा लगा है? तो मूल शब्द होता है आयु, इसमें लग गया चिर, तो बन गया चिरायु, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। मूल शब्द क्या होता है? आयु। आगे देखते हैं, दीनानाथ में कौन सा समास है? दीनानाथ में कौन सा समास हो जाएगा? कर्मधारय, बहुव्रीहि, द्विगु समास या फिर द्वंद्व समास। दीनानाथ में कौन सा समास हो जाएगा? जल्दी जल्दी आप लोग आंसर कर लीजिए, आंसर कीजिए फटाफट। परीक्षा बहुत पास में आप लोगों की है, अट्ठाईस नवंबर आने ही वाला है साथियों। अपनी तैयारी को बहुत मजबूत स्तर पर ले जाइए आप लोग, जुड़े रहिए हमारे साथ। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। कैसा है ये? कर्मधारय समास है। प्रैक्टिस करते रहिए लगातार, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतनी ही ज़्यादा मजा आएगी एग्जाम में। देखते हैं अगला क्वेश्चन, परमेश्वर में कौन सा समास है? क्या परमेश्वर में समास बताना है कौन सा है? परमेश्वर में कौन सा समास हो जाएगा? द्विगु समास, कर्मधारय, तत्पुरुष या फिर अव्ययी भाव। परमेश्वर में कौन सा समास है? परमेश्वर में समास हो जाएगा कर्मधारय। कौन सा है? इसमें है कर्मधारय समास, ऑप्शन नंबर बी। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, गगनचुंबी में कौन सा समास है? गगनचुंबी काफ़ी आसान समास है वैसे ये। गगनचुंबी में कौन सा समास है? बहुव्रीहि, अव्ययी भाव, तत्पुरुष या फिर कर्मधारय। गगनचुंबी में कौन सा समास हो जाएगा साथियों? तो इसका हो जाएगा तत्पुरुष समास, ऑप्शन नंबर सी। देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्न में तत्सम शब्द का चयन करना आपको है। निम्न में तत्सम शब्द का चयन कीजिए। बारात, वर्षा, हाथी, आंसू, इनमें से तत्सम शब्द कौन सा है? निम्न में तत्सम शब्द का चयन कीजिए।
तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कौन सा है? तत्सम वर्षा। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है साथियों, वकील किस भाषा का शब्द है? वकील किस भाषा का शब्द है? एक या दो बार हम खुद करवा चुके हैं पिछले क्लासों में इसको, और कई बार एग्जाम में भी आ चुका है ये। वकील किस भाषा का शब्द है? आपको अब तक रट गया होगा, अरबी भाषा का शब्द है ये। कौन सी भाषा का है? अरबी भाषा का शब्द है वकील, ऑप्शन नंबर बी। आगे देखते हैं, कौन सा शब्द बहुवचन है? माता, प्राण, लड़का, किताब। इनमें से बहुवचन कौन सा शब्द है? बहुवचन कौन सा शब्द हो जाएगा? बहुवचन, इनमें से कौन सा शब्द बहुवचन है? यह है प्राण। कौन सा है? प्राण जो है वो बहुवचन है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? आपको बताना है कि इनमें से पुल्लिंग कौन सा शब्द है। कपट, सुंदरता, मूर्खता, निंद्रा। तो इनमें से पुल्लिंग कौन सा हो जाएगा? आंसर कीजिए आप लोग। क्वेश्चन नंबर सोलह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इसमें हो जाएगा कपट। आगे चलते हैं, गीदड़ का स्त्रीलिंग क्या होगा? गीदड़ का स्त्रीलिंग, ऑप्शन देखिए और बताइए। गीदड़ का स्त्रीलिंग इनमें से कौन सा सही है? क्या हो जाएगा? गीदड़ का स्त्रीलिंग हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, गीदड़ का हो जाएगा गीदड़नी। क्या हो जाएगा? गीदड़नी। आगे चलते हैं, किस वाक्य में अपादान कारक है? क्या बताना है? किस वाक्य में अपादान कारक है? राम ने रावण को तीर से मारा, मोहन से अब सहा नहीं जाता, हिमालय से गंगा निकलती है, चाकू से फल काटो। तो इनमें से अपादान कारक किसमें है? अपादान कारक पूछा गया है। मोहन से अब सहा नहीं जाता, राम ने रावण को तीर से मारा, या फिर हिमालय से गंगा निकलकर अलग होती हैं। तो इसमें कौन सा आ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, ये बिल्कुल इसका राइट आंसर है। आगे देखते हैं, छंद का समानार्थी शब्द क्या होगा? छंद का समानार्थी शब्द पूछा गया, क्या होगा? आवरण, पद, बंधन, आचरण। इनमें से कौन सा हो जाएगा छंद का समानार्थी शब्द? छंद का समानार्थी होता है साथियों पद होता है। कौन सा होता है? पद होता है छंद का समानार्थी शब्द। देखते हैं, अनंत का पर्यायवाची शब्द है। क्वेश्चन नंबर बीस देखिए, अनंत का पर्यायवाची शब्द इनमें से कौन सा हो जाएगा? देखिए और आंसर कीजिए। अनंत का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? निस्सीम, भगवान, शेषनाग या फिर बंधन। अनंत का पर्यायवाची हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, निस्सीम। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है, मूक का विलोम क्या होगा? मूक का विलोम क्या हो जाएगा? मूक, इसका विलोम बताना है। हास, सांप, गौड़ या वाचाल।
मूक का विलोम क्या होगा? मूक, तो इसका हो जाएगा वाचाल की। क्या होता है मूक का विलोम? वाचाल। कई बार पूछा जा चुका है, ये इंपॉर्टेंट रहने वाला, इसको याद कर लेना। मूक का विलोम होता है वाचाल। क्या होता है? वाचाल। आगे चलते हैं। शाश्वत का विलोम शब्द है, शाश्वत का विलोम शब्द होगा, बताइए कौन सा हो जाएगा? शाश्वत का विलोम शब्द इनमें से कौन सा हो जाएगा? सदैव, अनस्वर, नस्वर या फिर रहस्यमय। शाश्वत का विलोम शब्द इनमें से कौन सा हो जाएगा? आंसर कीजिए आप लोग। शाश्वत, शाश्वत का हो जाएगा नस्वर। क्या हो जाएगा? नस्वर। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। पुरुष एवं स्त्री का जोड़ा, पुरुष एवं स्त्री का जोड़ा, जोड़ा जो होता है उसको क्या हम कहते हैं, ये हमें बताना है। पति पत्नी कहते हैं, युग्म कहते हैं, या फिर युगल कहते हैं, या फिर दंपति कहते हैं। पुरुष और स्त्री के जोड़े को मतलब क्या कहा जाता है, आपको ये बताना है। पुरुष एवं स्त्री के जोड़े को क्या बोलते हैं? पति पत्नी, युग्म, युगल या फिर दंपति। तो इसको बोलते हैं क्या? दंपति। क्या बोलते हैं? दंपति। ऑप्शन नंबर डी। अगला है, जहाँ पहुँचा ना जा सके, जहाँ पहुँचा ना जा सके उसके लिए एक शब्द बताना है। दुर्गम, अधिगम, अगम, सुगम। तो आंसर कीजिए आप लोग। जहाँ पहुँचा ना जा सके उसको कहते हैं अगम। उसको क्या बोलते हैं? अगम। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वीरपुत्र को जन्म देने वाली स्त्री के लिए एक शब्द क्या पूछा गया है? वीरपुत्र को जो जन्म देती है स्त्री उसके लिए एक शब्द बताना है। वसुंधरा, माता, जननी, वीर प्रसु। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? वीरपुत्र को जन्म देने वाली स्त्री के लिए एक शब्द इनमें से कौन सा सही हो जाएगा? तो आंसर कर दिए, आंसर कीजिए आप लोग। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका राइट आंसर है वीर प्रसु। आगे चलते हैं। बंदूक एक उपयोगी रिक्त स्थान है। तो बंदूक एक उपयोगी क्या है आपको यहाँ पे भरना है। औजार है, अस्त्र है, शस्त्र या फिर रक्षक है। बंदूक एक उपयोगी क्या है? औजार या फिर बंदूक उपयोगी अस्त्र या फिर शस्त्र या फिर रक्षक है। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बंदूक क्या होती है? शस्त्र है। बंदूक एक उपयोगी शस्त्र है। आगे देखते हैं। उसने परिश्रम तो बहुत किया किंतु सफलता नहीं मिली। क्या किया उसने? परिश्रम तो बहुत किया किंतु सफलता नहीं मिली। सरल वाक्य है, संयुक्त वाक्य है, मिश्रित वाक्य है या फिर इनमें से कोई नहीं है। को बताना है ये जो वाक्य लिखा है ऊपर, उसने परिश्रम तो बहुत किया किंतु सफलता नहीं मिली, ये कैसा वाक्य है? सरल हो जाएगा, संयुक्त हो जाएगा, मिश्रित हो जाएगा या फिर इनमें से कोई नहीं है। आंसर कीजिए आप लोग।
तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह है संयुक्त वाक्य। कैसा वाक्य है? संयुक्त वाक्य। अगला देखते हैं, निम्न में से कृतवाच्य का चयन कीजिए। मोहन पुस्तक पढ़ता है, आपके द्वारा मालूम हुआ, नींद नहीं आती या पुस्तक पढ़ी गई। इसमें से कृतवाच्य कहाँ पर है? आपको बताना है किस वाक्य में है कृतवाच्य। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का आंसर कीजिए, कृतवाच्य का चयन कीजिए, इनमें से कौन से ऑप्शन में है कृतवाच्य? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मोहन पुस्तक पढ़ता है। क्या करता है मोहन? मोहन पुस्तक पढ़ता है, यह है कृतवाच्य। आगे देखते हैं, अंगूठी का नग होना का अर्थ है, क्या बताना है? अंगूठी का नग होना का अर्थ क्या हो जाएगा? बहुत सुंदर, छिपा हुआ, बहुत प्रिय या फिर अनुरूप जोड़ा होना। अंगूठी का नग होने का अर्थ क्या हो जाएगा? इसका आंसर कीजिए आप लोग। अंगूठी का नग होना का अर्थ होता है अनुरूप जोड़ा होना। क्या होता है? अनुरूप जोड़ा होना। ऑप्शन नंबर डी सही है इसका। आगे देखते हैं, आम के आम गुठलियों के दाम का अर्थ है। आम के आम गुठलियों के दाम का क्या अर्थ हो जाएगा आपको ये बताना है। मनमानी करना, नकली वस्तु देना, दोहरा लाभ होना या फिर बहुत चतुर व्यापारी बनना। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा साथियों? आंसर कीजिए आप लोग। आम के आम गुठलियों के दाम का सही अर्थ क्या हो जाएगा? तो इसका हो जाएगा दोहरा लाभ होना, ये इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। तो साथियों आज की क्लास हमारी यहीं पर समाप्त होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो कृपया लाइक कर लीजिए और अगर आप नए जुड़े हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए और अपने ग्रुप पर अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Bye bye.